तन जावला में हिट एंड रन केस से गुरी ये एक्स्क्लूजिव ख़बर हम आपको बता रहे हैं सूत्रों के मताबिक स्पेशल सीपी शालनी सिंग की देखरेक में बनी विशेश जाच टीम ने शुरुवाती जाच में कुछ चौकाने वाले खुलासे किये हैं शुरुवाती जाच में पुलिस की लापरवाही की बात सामने आई है और फिलाल ग्रे मंत्राले द्वारा बनाई गई कमेटी एक या दो दिन में अपनी रिपोर्ट दिल्ली पुलिस कमिशनर को सौप सकती है लेकिन जो शुरुवाती जाच है उससे पुलिस की जो भूमिका रही है उस पर गंभी सवाल खड़े हो रहे हैं सवाल खड़े हो रहे है कि किस तरीके से इस पूरे मामले को उस रात हैंडिल किया गया तो पुलिस की लापरवाही की बात साफ तोड़ पर सामने आ रही है तो ये बड़ी खबर इस वक्त लिए आपको बता दे ये अपनी जमीन पर नर्सरी बना के सिर्फ चाड़ बेज कर साल में दो करोड कमाते हैं उनके सीक्रेट्स को सीखना चाहते हैं तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें और अब आपको दिखाते हैं सुभा आठ बजे की अस्ती बड़ी खबरे फटाफट अंदास में अंजली की दोस्त निदी पर उठ रहे सवाल CCTV वीडियो में हादसे के बाद गली में भात्ती हुई दिखी निदी तंजावला में हदसे के बाद आरोपियों ने रोहिणी में पार्क की गाड़ी केस में सामने आया एक और वीडियो सुभा चार बच कर इक्यावन मिनिट पर रोहिणी सेक्टर एक में गाड़ी को खड़ा किया गया अंज़ी की मा ने निधी की बात की बताया घलत कहा मैं निधी को नहीं जानती सब सोची समची साज़िश निधी भी इसमें हो सकती है शावली अंज़ी के रिष्टेदार ने केस की सीब्याई जाच की मांग की कहा निधी से सकती से की जाए पूछदाच कंजावला केस को लेकर जंतर मंतर पर आम आदमी पार्टी का कैंडल मार्च अंजिली के लिए इंसाफ की मांग की कंजावला जैसा कांट स्कूटी सवार मैला को तीन किलोमीटर तक खसी ता गया ट्रक लखनों की रहने वाली बताई जा रही है हलदवानी में रेलवे की जमीन खाली कराने गई पुलिस से भीड की बहस आज सुप्रीम कोट में होगी सुनवाई सीम धामी बोले न्यायाले और रेलवे विभाग के बीच की बाद कोट के फैसले के बाद सरकार करेगी काम जम्मू कश्मीर की सुरक्षा के लिए सीयार पेफ की अठारा अतिरिक्त कंपनियों की तैनाती राज़ोरी में हमले के बाद आसपास के लागों के लिए भी सीयार पेफ की अठारा कंपनियां तैनाती जम्मू कश्मीर में आतंक वाद पर सुरक्षा बलो का पूरा नियंतरण जम्मू कश्मीर पर ग्रिह मन्फराले की रिपोर्ट आतंकी घटनाओं में कमी आई जम्यों के नौशेरा सेक्टर में सर्च उप्रेशन जारी तीन सक्दिग्द दिखने के बाद सुरक्षाबल एलर्ट पूरे इलाके में मोबाईल चेक पोस्ट लगाए गए रज़ाडी मामले पार महभुबा मुफ्ती ने बीजेपी को घेरा कहा हिंदूओं की हत्या से बीजेपी को उनके अंटी मुस्लिम नेरेटिब में मदद मिलती है ऐसी घटनाओं की कोई जवाब दे ही नहीं सोनिया गांदी को दिली के गंकराम अस्पताल में कराए गया भरती वाइरल रेस्पिरेट भी इन्फेक्शन का इलाच जारी ग्रे मंत्री अमिच शाह के विमार की गुवाहाटी में कराए गई एमर्जेंसी लैंडिंग खराब मौसम की वज़ह से रात को अगर तला नहीं पहुच पाई शाह भारत जोडो यात्रा पर अखलेश यादव का बयाम बोले भारत जोडो यात्रा की भावना से जुड़ा हूँ लेकिन इसमें हिस्सा नहीं लेंगे भारत जोडो यात्रा में राहुल गांदे ले बीजेपी पर बोला हमला कहा पीएंग के दोस्तों के पास जाता है जनता की जेब का पैसा देश में डर और नफरत पहला रही है बीजेपी आज बिहार में कॉंग्रिस की पध्यात्रा शुरू करेंगे कॉंग्रिस अध्यक्ष खडगे बाका से शुरू होकर गया में खत्म होगी ये यात्रा बिहार के 17 जिलों से होकर गुजरेगा 1200 किलो मीटर लंबा मार्च बिहार के मुख्यमंट्री नितीश कुमार आज बगह से शुरू करेंगे समधान यात्रा बुद्वार को वालमी की नगर में किया एको टूरिजम करने लिक्षा आंदर प्रदेश में चंदरबावू नाइडू की राली में फिर हंगामा पुलिस और टीडीपी कारकर्ताओं में भेड़ा अंतु पुलिस ने लाठी चार्च किया यूपी निकाय चुनाफ पर योगी संदार को सुप्रिम कोर्ट से राहाथ हाई कोर्ट के जन्वरी में ही चुनाफ कराने के आदेश पर सुप्रिम कोर्ट ने लगाई रोक चमोली के जोशी मठ में हो रहे भारी भूस खलन के विरोध में स्थानिय लोगों ने निकाला जुलूस एंटी पीसी के खिलाफ हुई जमकर नारे बाजिक लखनों में होने वाले ग्लोबल इंवेस्टर समिट में निवेशकों को आमंतरित करने मुंबई पहुचे सीम योगी अक्षे कुमार से मुलाकात की तस्वीर आई सामने मुंबई इंवेस्टमेंट समिट को लेकर अक्लेशका योगी से सवाल कहा बताए कितना काम जमीन पर हुआ इनकी इंडस्ट्रियल पॉलिसी क्या है हर्याना की क्मेल मंतरी संदीप सिंग पर आरोप लगाने वाली महिला कोच ने मंतरी की गिरफतारी के मांकी कहा उन पर धारा 376 लगानी चाहिए वकील ने यौन उत्पिणन की बात ले लखनव में बदले गए चार बस अड़ों के नाम शहीदों की याद में रखे गए नाम आलम बाग बस टैडड अब वीरांगना उदा देवी बस स्टेशन कहलाएगा सदार मंजी मोदी मुख्य सचिकों के राश्ट्री सम्मेलन की अध्यक्षता करेंगे राज्जियों की साजेदारी में तेजी से आर्थिक विकास करने पर केंद्रित होगा सम्मेलन सार जन्वरी को पियम मोदी करेंगे संबुर्भ आईपेस देवेन भारती मुंबाई के पहले स्पेशल पुलिस कमिशनर बने पहली बार मुंबाई में स्पेशल पुलिस कमिशनर की न्यूगती माराज के पूर मंतरी अनिल परप के खिलाफ एडी का एक्षन दस करोड की संपत्ती कुर्क की गई संजर राउत का शिंदे गुट के मंत्री दीपक के सरकर पर निशाना 2024 में जेल जाएंगे दीपक के सरकर दीपक के सरकर ने कहा सरकार में सब को बोलने की चूट दिल्ली में गरतन तुर दिवस की तैयारियां जारी करतब्वे पत पर परेड की रिहरसल करते दिखे जवार देशभर में हरिटेज लाइन की ट्रेंस में लगने वाले हाइड्रोजन इंजन की तस्वीर आई सामने स्टीम इंजन की तरह इस इंजन से भी निकलेगी भाप दिल्ली में बड़े इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तादाद दिसंबर 2022 में दिल्ली में हुई इलेक्ट्रिक गाड़ियों की रिकॉर्ड पिक्री दिल्ली में आज ठंड का ओरेंज अलर्ड बुद्वार को दिल्ली में सीजन का सबसे कम तापमान दच किया गया दिल्ली समेत उत्तर और मद्वे भारत में भी ठंड का कहर जारी राजधानी के साथ यूपी, एमपी, राजिस्थान समेत कई राजियों में शीट ले है राजिस्थान में कड़ाके की ठंड का दौर शुरू, बीस जिलों में अलर्ड जारी, साथ जन्वरी तक घने कोहरे की आशंका राजिस्थान के राज समन्द में स्कूल और बस, स्कूल बस और ट्रिलर की टककर, स्कूल बस में सवार चार छात्र घायर अस्पतान में प्रूपी तिल्ली एंस्यार में कम हुआ वायू प्रदूशन, ग्राप स्टेच थ्री वापिस, निर्माण के कारे को इजाज़त दुबारा मिली विहार के मुंगेर में खंड बढ़ने से लोगों की बड़ी मुसीबत प्रशासन की तरफ से अब तक अलाओ की कोई व्यवस्था नहीं उत्राखन के जोशी मट में अपने घरों को छोड़ रहे हैं लोग, कई घरों में आई बड़ी दरारे, भूस खलं का खत्रा पैदा हुआ बाहिस्थाब में पावंदी के बावजूद पूर ही है, नदी में खनन, हाई कोट के आदिश खा, खुले आम उलंग है राम मंदर तीर्थ शेत्र ट्रस्ट की एहम बैठक, आज राम बैठक में मंदर नर्माण की प्रगती रिपोग देखी जाएगी, आगे की तैयारियों पर होगा मंदर प्रियागराज में त्रिवेडी तट पर माग मेले की तैयारियां पूरी, 6 जनवरी से होगी मेले की शुरुबात प्रित्र नॉइडा के रिहाइशे इलागों में अभी भी नहीं टला तेंदुए का खत्रा, एक्सपर्ट्स की टीम अभी भी कर रही है तेंदुए की तलाश जार के बेगू सराय में आदम खोर बन चुके डॉक्स का एंकाउंटर, स्थानिय लोगों के मताबिक महुआ खाकर आदम खोर हो रहे हैं डॉक्स जारखन के दुमरी में बड़ा हाथसा, यात्री बस और ट्रक में हुई भीशन तक कर 24 से जादा लोग खाया राजिस्थान के जैपूर के पास अनियंतरित कार डिवाइडर से टकराई, हादसे के बाद कार में लगी आख, कार में मौजूद लोगों की जान बचाई राजिस्थान के सीकर में सड़क हाथसे में बाइक सवार दो युको की मौत, अन्जान गाडी से हुई बाइक की टककर राजिस्थान के उदैपूर में फरनीचर की फैक्टरी में आग लगी उदैपूर के बेदला इलाके की घटना दिहार के वैशाली जिले में जमीनी विवात को लेकर दो पक्षों में हिंसक छड़ा, पर चौबीस से जादा लोग हुए घायल, बदमाश दुकान में रखे पैसे भी लूट कर ले गए जियार के सुपोल में पुलिस पर गुंडागर्दी करने का आरोप, पुलिस ने गिरफतार कर यूवक की बेरहमी से पिटाई की, यूवक ने पुलिस अधिकारे की लापरवाही काब बनाया था वीजी यूपी के शाजापुर में निर्माणरभीन मकान का लेंटर गिरा अच्छे मजदूर मलबे के नीचे दबे दोकी हालत गम भी यूपी के श्रावस्ती में भयानक हादसा बेकाबू पिकप ने बाइक सवार को रोंदा, यूवक की दर्दनाग मौत 6 अनने लोग खाय चित्रकूट में संपत्ती को लेका चचेरे भाई बहनों में मारपीट, रिजिस्टरार ऑफिस में भिड़े भाई बहन, मारपीट का विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल राजिस्थान के शहापुरा में डिवाइडर से टकराई बेकाबू कार, हादसे के बाद कार में लगिया, गिली से जैपूर की तरफ जा रही थी कार चीन में करोना वारस के हालात पर डबलू एचो ने जताई चिंता कहा, चीन का डेटा वास्थवे काप्टों से कम है, चीन बिमारी से होने वाली मौतों की संख्या को कम करके दिखा रहा है चीन में करोना विस्पोर्ट से परिशान अमेरिकी राश्पती बाइडन, मेक्सिको सीमा काप करेंगे दौरा वर्ल्ड कप चेंपियन मैसी का हुआ शांदार स्वागत, टेस जी के खिलाडियों ने दिया कार्ड ओफ ओन अमेरिका के मिनिसोटा में लगातार बर्फ बारी से बिगड़े हालाद, जादा तर मैदानी इलाकों में दंस इंच मोटी बर्फ जमी काई उड़ाने हुई रद गर्म मौसम से बधाल हुआ क्रोईशिया, निजी कारिकरम में नकली बर्फ का इस्तमाल किया गया इरानी एक्रिस ताहने अली दूस्ती को जेल से किया गया रहा, सरकार विरोधी प्रदशनों को लेकर हुई थी गिरफतारी ब्रिटेन में 18 साल तक के युवाव के लिए मैट्स पढ़ना होगा निवारे, ब्रिटेन के पीम रिशी सुनक जलभी कर सकते हैं घूश्रा स्पेन में गर्मी से हुआ बुरा हाल, मलागा शहर में बीच पर संबात करते देखे लोग, अधिक्तम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचा रूस युक्रेन युद्ध के बीच रूस का बड़ा एक्शन, अट्लांटिक में तैनात की गई दुनिया की सबसे तेज मिसाईल, जिर्कौन, पश्चिमी देशों पर साधा निशान रूस ने युक्रेन के कीफ पर दागी मिसाईल, कीफ के अलफाविट होटेल को पहुँचा मुक्सान चीन में कोरोना ने मचाई कबाई, मरीजों से भरे शंगाई के अस्पताल, विशेशक्यों ने इस साल 10 लाख मौतों की जिताई आशन बेहत खराब हुई इरान की हवा, गंफीर बायू प्रदूशन के कारण राजधानी तहरान में स्कूल बंद, पूरे शहर में छाया स्मोग अमेरिका के दक्षोरी इसों में बार जैसे हालात, केंट की शहर में कई गाड़ियां पानी में डू भी ड्रोन तस्पीरे सामने आई नेजों के पूर्व महा सच्षिव की ताइवान के राश्पती से मुलाकात चीन के विस्तार को लेकर हुआ मन्थग अमेरिका के इलिनॉइ में देखा गया बवंडर, मौसन विभाग में जारी किया एलर्ट लोगों को घरू में रहने के निर्देश साउडी अरब में भारी बारिश ने बढ़ाई मुश्किले, मदीना शहर की नदी में आया तूफाद अब क्यूबा के लोगों को मिल सकेगा अमेरिका का वीजा, अमेरिकी दूतवास ने बहाल की सेवाए देश छोड़ने के लिए तैयार हैं कई लोग अज भारत और श्रीलंका के बीच दूसरा टी-20 भारत को सीरीज में एक शून्ने की बढ़ात, पहले मैच में श्रीलंका को दोरन से हराया था ये अपनी जमीन पर नरसरी बना के सिर्फ चाड़ बेच कर साल में दो करोड कमाते हैं उनके सीक्रेट्स को सीखना चाहते हैं तो फ्रीडम आप को अभी डाउनलोड करें